Hello everyone, welcome to Wiser Tutorial. आज की इस वीडियो में हम कुछ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपके आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए यूजफुल है। सो, यहाँ पर आपके क्वेश्चंस है, बच्चों में प्रोटीन की न्यूनता के कारण जो रोग उत्पन्न होता है वह है, ऑप्शन है marasmus, pellagra, beriberi, rickets. So right answer is option A marasmus. पौधों का नाम देने वाला विज्ञान क्या कहलाता है? ऑप्शन है वर्गीकरण, पहचान, नामकरण, वर्गीकी। So right answer is option D वर्गीकी। Next है किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होती है? सो ऑप्शन है Ectocarpus, Laminaria, Oedogonium, Ulothrix. So right answer is option B Laminaria. Next है जिन पौधों पर बीज बनते हैं किंतु पुष्प नहीं लगते कहलाते हैं आवृत बीजी, अनावृत बीजी, pteridophytes, bryophytes. So right answer is option B अनावृत बीजी। नेक्स्ट है आलू किस कुल से संबंधित है? ऑप्शन है Solanaceae, Compositae, Gramineae, Cruciferae. So right answer is option A Solanaceae. Next है टिक्का रोग किस फसल से संबंधित है? ऑप्शन है सरसों, धान, बाजरा, मूंगफली। So right answer is option D मूंगफली। कोशिका का ऊर्जा गृह किसको कहा जाता है? ऑप्शन है गाल्जी कोय, nucleolus, mitochondria, ribosome. So right answer is option C mitochondria. Next है किसी श्रृंखला से प्राथमिक सॉरी किसी श्रृंखला में प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं? उत्पादक, शाकाहारी, मांसाहारी, अपघटक। So right answer is option B शाकाहारी। नेक्स्ट है वायु प्रदूषकों का विश्वसनीय संकेतक है फर्न तथा साइकस, हरे शैवाल तथा लीवरवर्ट, लाइकेन्स तथा मांस, नीम तथा समुद्री सीक। So right answer is option C lichens तथा मांस। सरताज और हिम वन टू थ्री किसकी प्रमुख किस्में हैं? सो ऑप्शन है अदरक, मक्की, मटर, टमाटर। So right answer is option B मक्की। नेक्स्ट है चिपको आंदोलन मूल रूप से किसके विरुद्ध था? सो ऑप्शन है जल प्रदूषण के, ध्वनि प्रदूषण के, वन कटाई के, सांस्कृतिक प्रदूषण के। So right answer is option C one कटाई के। नेक्स्ट है ट्रेकोमा बीमारी का संबंध किससे है? सिर से, खून से, आंखों से, त्वचा से। So right answer is option C आंखों से। नेक्स्ट है एक जूल में कितना कैलोरी होता है? सो ऑप्शंस है आपके पास 0.24, 0.44, 0.54, 0.64। So right answer is option A 0.24। Next है सिस्मोग्राफ डैश का पता लगाने के लिए उपयोगी है। ज्वार, लहरें, भूस्खलन, वॉल्केनी, भूकंप। So right answer is option D भूकंप। नेक्स्ट है बिना शल्य चिकित्सा के पथरी का इलाज किया जाता है एक्सरे द्वारा, प्लूरेस्कोपी द्वारा, लेजर द्वारा, अल्ट्रासाउंड द्वारा। So right answer is option C, laser द्वारा। नेक्स्ट है, रेडियो सक्रिय पदार्थ उत्सर्जित करता है अल्फा किरणें, बीटा किरणें, गामा किरणें, उपरोक्त सभी। So right answer is option D, alpha beta gamma सारी ही रेज उत्सर्जित करता है। नेक्स्ट है सेवनटीन, मुक्त रूप से लटकी चुंबकीय सुई का अक्ष भौगोलिक अक्ष के साथ कोण बनाता है। ऑप्शन है twenty degree, sixteen degree, fifteen degree, eighteen degree. So right answer is option D, eighteen degree. विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग किया जाता है? So right answer is uranium, आप सभी को पता ही होगा। नेक्स्ट है, आवर्धक लेंस वास्तव में क्या होता है? समतल, अवतल लेंस, अवतल लेंस, उत्तल लेंस, बेलनाकार lens. So right answer is option C, उत्तल लेंस। नेक्स्ट है, बनारसी और नरेंद्र चकेया किसकी प्रमुख किस्में है? सो, इसके ऑप्शंस है स्ट्रॉबेरी, आम, आंवला, केला। So right answer is option C, आंवला। नेक्स्ट है, पानी में डूबी हुई लकड़ी मुड़ी हुई दिखाई देती है, निम्न निम्नांकित कारण से ऐसा प्रतिभासित होता है, प्रतिभाषित होता है। सो ऑप्शंस है प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का विवर्तन, प्रकाश का अपवर्तन, प्रकाश का विसर्जन। So right answer is option C, प्रकाश का अपवर्तन। घरों में लगे पंखे, बल्ब आदि लगे होते हैं श्रेणी क्रम से, मिश्रित क्रम से, समांतर क्रम से, किसी भी क्रम से। So right answer is option C, समांतर क्रम से। नेक्स्ट है, किसी तारे के रंग से पता चलता है उसके भार का, आकार का, ताप का, दूरी का। So right answer is option C, ताप का। नेक्स्ट है, एक मनुष्य एक मीटर से कम दूरी की वस्तु को स्पष्ट नहीं देख सकता, वह किस दृष्टि को, किस दृष्टि दोष से पीड़ित है? सो, आपके ऑप्शंस है दूर दृष्टि, निकट दृष्टि, ताल रोग, इनमें से कोई नहीं। So right answer is option A, दूर दृष्टि। नेक्स्ट है, इंद्रधनुष किस कारण से बनता है? ऑप्शंस है आपके अपवर्तन और परिक्षेपण। नेक्स्ट है प्रकीर्णन और अपवर्तन, विवर्तन और अपवर्तन, अपवर्तन और परावर्तन। So right answer is option D, अपवर्तन और परावर्तन। नेक्स्ट है आपका डेसिबल का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके मापन के लिए होता है? प्रकाश की तीव्रता, उष्म की तीव्रता, ध्वनि की तीव्रता, रेडियो तरंगों की बारंबारता। So right answer is option C, ध्वनि की तीव्रता। नेक्स्ट है, एक गेंद को क्षैतिज से कितने कोण पर फेंके कि यह अधिकतम क्षैतिज दूरी तय कर सके? सो, आपके जो ऑप्शंस है zero degree, ninety degree, thirty degree, forty five degree. So right answer is option D, forty five degree.
नेक्स्ट है, वायु में किसकी अधिकता होने पर पेड़ों की पत्तियाँ काली होकर गिर जाती है? सो, आपके ऑप्शंस है C O two, S O two, C O N H three. So right answer is option C, C O. Next है, पदार्थ की चतुर्थ अवस्था है ठोस, तरल, gas, plasma. So right answer is option D, plasma. अच्छा, क्वेश्चन ट्वेंटी एट में मुझे खुद ही डाउट है ऑप्शंस में, यहाँ पर शायद S O two right answer हो सकता है। सो अगर आपको इसका आंसर पता हो please comment in comment section. Next है आपका थर्टी क्वेश्चन, सर्वाधिक संख्या में समस्थानिक किसके पाए जाते हैं? Uranium, hydrogen, polonium, lead. So right answer is option C, polonium. Next है, रेडियो कार्बन काल निर्धारण किसकी आयु का आंकलन करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है? ऑप्शंस है मृदा, स्मारक, जीवाश्म, चट्टानें। So right answer is option C, जीवाश्म। नेक्स्ट है, पशु पक्षी शरीर के किस अंग से सांस लेते हैं? ऑप्शंस है गलफड़ों से, फेफड़ों से, त्वचा से, इनमें से कोई नहीं। मुझे इसमें भी डाउट है, इसका राइट आंसर ये है कि different types of birds and animal different type से सांस लेते हैं, ब्रीथ करते हैं, गलफड़ों से भी करते हैं, फेफड़ों से भी करते हैं, त्वचा से भी कर, करते हैं। तो इसका भी आप मुझे राइट आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। नेक्स्ट है, दूध का पीएच मान होता है, सो इसका राइट आंसर आएगा सिक्स पॉइंट फोर। यहाँ पर सिक्स पॉइंट सिक्स दिया है तो इसका पीएच होता है सिक्स पॉइंट फोर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा वृक्ष भवन निर्माण के लिए उपयोग में नहीं लाया जाता? सो यहाँ पर ऑप्शंस है देवदार, चीड़, शहतूत, भांग। सो राइट आंसर is भांग। भांग का कोई यूज नहीं होता है भवन निर्माण के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है, द्रव्यमान का मा, का मात्रक है सेकंड, किलोग्राम, मीटर, वर्ग metre. So right answer is kilogram. Next है, रुक्मणी कुंड हिमाचल के का, के कहाँ स्थित है? हिमाचल में कहाँ स्थित है? इसमें क्वेश्चन ही अलग ही सेंटेंस बनाए हुए हैं। सो यहाँ पर जो आपके ऑप्शंस है रामपुर, धर्मशाला, ऊना, बिलासपुर। सो यहाँ राइट आंसर is Bilaspur. Next है, ढाटू क्या है? सो, यहाँ पर ऑप्शन है निचले हिमाचल में एक शाकाहारी भोजन, ऊपरी हिमाचल में एक लोक नृत्य शैली, एक वाद्य यंत्र, ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाओं का सिर ढकने वाला वस्त्र। सो, इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाओं का सिर ढकने वाला वस्त्र। नेक्स्ट है थर्टी एट क्वेश्चन, भूरी सिंह संग्रहालय हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? So right answer is option D, आपको पता ही होगा चंबा में है भूरी सिंह संग्रहालय।
नेक्स्ट है Indian Institute of Advance Studies पहले कहलाता था, क्या कहलाता था ये? So right answer is viceregal lodge. ठीक है, तो option D is your right answer, viceregal lodge. Next है, बाबा कांशीराम को पहाड़ी दा बुलबुल किसने कहा था? So right answer is option A Sarojini Naidu ने इसे, इन्हें क्या कहा था? पहाड़ा दा बुलबुल। नेक्स्ट है, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो आप सभी को पता ही होगा 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है, अमृता शेरगिल किस रूप से, किस रूप में प्रसिद्ध हुई है? So right answer is option B चित्रकार के रूप में प्रसिद्ध हुई है। सो, यहाँ पर हमने अभी कुछ क्वेश्चन लिए हैं, नेक्स्ट पार्ट में हम कुछ और क्वेश्चंस लेंगे। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा, इन चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर, और जिस क्वेश्चन में मैंने अपने खुद के डाउट बताए हैं प्लीज़ आप उनके आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। Thank you.